सो हेलो दोस्तों, हम लोग बात करने वाले हैं Monday का market कैसा हो सकता है और किस तरीके की ओपनिंग मिल सकती है। और अगर आप लोग ट्रेड करना चाहते हो Nifty Bank Nifty या फिर finNifty में, फाइनेंशियल Nifty में, तो आप लोगों के लिए क्या-क्या अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, किधर साइड आप लोगों को एक डायरेक्शनल ट्रेड मिल सकता है। दोस्तों मैंने तो ऐसे आप लोगों को BTST के बारे में बात करी थी कि BTST में हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं। जब हम लोग लाइव थे तो वहाँ पे सब कुछ डिस्कस किए थे, बट मैं आप लोगों को थोड़ी डिटेल में डिस्कशन देता हूँ कि एक्चुअल में वो जो डिसीजन हमने लिया था किस लिए लिया था एंड market की ओपनिंग क्लोजिंग हम किस तरीके से डिसाइड कर सकते हैं market की। देखिए सबसे पहले अगर हम लोग Nifty 50 की बात करें, ठीक है, तो Nifty 50 में देखा जाए तो market ऊपर से जा करके नीचे की तरफ आया है एंड ये रैली हमने कैच करी थी हमने ब्रेकआउट पे, क्योंकि रिलायंस और अडानी दोनों ही market को काफ़ी अच्छे तरीके से खींच रहे थे। इवन सेंसेक्स की एक्सपायरी भी थी तो सेंसेक्स में भी हम लोगों ने काफ़ी अच्छा you know gain किया था एंड काफ़ी अच्छा ट्रेड हम लोगों ने सेंसेक्स में लिया था। ये वाली कैंडल में काफ़ी अच्छा ट्रेड हमें ब्रेकआउट पे मिला था एंड बहुत ही अच्छा हीरो जीरो चला था। तो Nifty 50 की बात करें दोस्तों तो ऐसा लगता है क्योंकि यहाँ पे Nifty में काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आया है, ये वाली कैंडल में काफ़ी अच्छा वॉल्यूम है एंड इस कैंडल का ब्रेकआउट होगा तभी हमें कुछ अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा market से। अगर ये ब्रेकडाउन कर देता है कैंडल, देखो इस कैंडल का जो हाई है ये आपका 350 पे है। अगर market 350 ऊपर तोड़ता है अच्छे वॉल्यूम के साथ तो डेफिनेटली हमें market ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा और फिर यहाँ से market को कोई नहीं रोक सकता। इस लेवल तक आने पे 19480 या फिर 19500 तक का लेवल, एंड 19500 का लेवल ऐसा लेवल है जहाँ पे बायर्स बहुत एग्रेसिवली बाय करेंगे और market को मे बी एक नए हाई की तरफ लेकर के जा सकते हैं। तो Monday की ओपनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी। एंड सबसे बड़ी चीज़ कि हमें हमारा जो प्रेडिक्शन है कि market आप लोगों का इसी रेंज में रह सकता है, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे देखो एक काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आया है, इधर इधर साइड सेलर्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं एंड इधर भी सेलर्स ने काफ़ी अच्छा वॉल्यूम मारा है, बट इस कैंडल का लो नहीं ले जाकर के पाए हैं, ठीक है। तो इसलिए हमें थोड़ा सा थोड़ा सा लग रहा है कि market यहाँ से ऊपर की तरफ का मूव दे सकता है। तो काफ़ी क्रूशियल और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सपोर्ट पॉइंट है अपना 19250 का। अगर इसके नीचे की क्लोजिंग मिलती है या फिर इसके नीचे Gap down ओपन होता है तो डेफिनेटली आप लोग market को शॉर्ट करिएगा और फिर आप लोग नीचे की रैली एंजॉय कीजिएगा। 19,000 तक भी market जा सकता है इंट्राडे में अगर इसके नीचे ओपन हुआ तो 19,250 के नीचे अगर ओपन होता है, जैसा कि मुझे लगता है कि ओपन नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ से काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ है, वॉल्यूम भी काफ़ी लो है, इधर बायर्स एंड सेलर्स थोड़े से you know come aggressive है, तो मे बी यहाँ से market पुल बैक करके हमें ऊपर की तरफ का मूव दे करके थोड़ा सा साइडवेज देखने को दे दे अपना व्यू। बट मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आपको बड़ा पैसा बनाना है तो इधर नीचे खुलेगा ना तो बड़ा पैसा बनेगा, पुट साइड में ट्रेड आप एग्जीक्यूट करके चल सकते हो और इधर का स्टॉप लॉस पुट करके हम लोग Monday को चल सकते हैं। वैसे तो हम लोग लाइव रहेंगे, डिस्कशन करेंगे इसके बारे में एंड मैं आप लोगों को BTST का भी व्यू बताऊंगा कि मैंने फ्राइडे market को क्या कहा था एंड किस वजह से क्या-क्या मैंने अपने जो लाइव व्यूअर्स थे उनको बोला था। एंड सबसे बड़ी चीज़ कि यहाँ पे देखो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन है, एक ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट लेने के लिए थोड़ा सा नीचे आ सकता है। तो market में भी मे भी थोड़ा बहुत नीचे ओपन हो या फिर एग्जैक्ट यहीं पे ओपन हो सकता है, 50-60 पॉइंट bank nifty का ऊपर नीचे खुल सकता है एंड फिर यहाँ से मोमेंटम समझ में आना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो market की ओपनिंग अगर 50 से 60 पॉइंट इवन 100 पॉइंट्स भी नीचे होती है ना, तो भी आप लोग वहाँ पर थोड़ा सा रुकिएगा, market को सेटल होने दीजिएगा, तब जा करके अपनी एंट्रीज को बनाइएगा। एंट्रीज को बनाने के लिए मैं कहूँगा कि आप लोग लॉन्ग कर सकते हैं इधर साइड पर, ठीक है। अगर market ओपन होता है, गैप अप ओपन होता है एंड उन्नीस सॉरी तिरालीस आठ सौ साठ के ऊपर सस्टेन करता है या फिर तिरालीस नौ सौ के ऊपर सस्टेन करता है, उधर अच्छी खासी क्लोजिंग देता है, तो आप लोग लॉन्ग करने में बिल्कुल मत हिचकिचाइएगा और यहाँ से आप लोग आराम से चौवालीस हज़ार सौ तक का लेवल तय कर सकते हैं एंड ये वाले टारगेट हमें मिल सकते हैं अगर मंडे का market gap up open होता है तो। वैसे तो Gap down ओपनिंग के चांसेस कम है, अगर होता भी है तो यहाँ से सपोर्ट लेने के चांसेस इसके ज़्यादा हैं। एंड हाँ, अगर नीचे पुट की तरफ जाता है, पुट की तरफ एक अच्छा मोमेंटम चाहिए हमें, ठीक है, तो इस लेवल को लेकर के जाना पड़ेगा जो कि तिरालीस हज़ार छः सौ का लेवल है। ये लेवल टूटता है तो फिर हमें तिरालीस हज़ार तीन सौ तक की लेवल्स देखने को मिल सकती हैं bank nifty में। तो ये कुछ लेवल्स मैंने आपको दिए हैं, उनके अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिएगा, बहुत मजा आएगा। एंड इनके अलावा आप लोग market में कुछ मत सोचिएगा, अपना प्रॉपर स्टॉप लॉस डिसाइड करके। बाकी आप लोग लाइव आओगे ना तो मैं आप लोगों का सारा डिस्कशन देखूंगा एंड मैं अपने ट्रेड्स के अकॉर्डिंग वो चीज़ें दूंगा कि कहाँ से क्या चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। अगली चीज़, अगर हम लोग फाइनेंशियल की बात करें, finNifty की बात करें, तो finNifty में भी हमने कुछ अपनी स्टडी करी है। finNifty का भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ठीक है। ये सपोर्ट अगर Gap down खुलता है ना तो नीचे 322 का ओपन है, ठीक है, ओपन पोजीशन है 322 की, बट हमें लगता है कि यहाँ से you know एक अच्छी खासी ओपनिंग हमें मिल सकती है इधर ही कहीं, एंड इधर कहीं सस्टेन करता है ना तो फिर मजा आएगा, ठीक है। इधर कहीं सस्टेन करता है तो मजा आएगा क्योंकि इसका वॉल्यूम काफ़ी लो है तो नीचे ले जाने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। एंड अगर नीचे खुलता है ना तो डेफिनेटली आप लोग शॉर्ट करिएगा। बाकी इस लेवल के भीतर खुलता है ना तो आप लोग अपनी कोई पोजीशन मत बनाइएगा, वरना यहाँ पे ट्रैपिंग के बहुत चांसेस हैं फाइनेंशियल Nifty में। फाइनेंशियल Nifty के लिए एक अच्छा लेवल जो होगा वो 600 के ऊपर होगा, ठीक है। अगर आप लोग कॉल साइड में खेलना चाहते हो तो 600 के ऊपर market को बंद होने देना, फिर जाकर के आप लोग you know कोई कैंडल अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ आए तो फिर वहां पे हम लोग ट्रेड बना सकते हैं कॉल साइड में, लॉन्ग साइड में, जो कि एक पूरा अगला हफ्ता जो है वो एक कह लीजिए कि रिवर्सल हो सकता है, एक रिट्रेसमेंट हो सकता है ऊपर की तरफ का, या फिर एक अच्छा खासा बुल मूव भी हमें देखने को मिल सकता है। तो ये है फाइनेंशियल Nifty, bank Nifty और Nifty के हमारे प्रेडिक्शन, और इसी के अकॉर्डिंग हम लोग ट्रेड करने वाले हैं। हमने कुछ लेवल्स को फाइंड किया हुआ है एंड हम बात करें कि हमने अपने व्यूअर्स के लिए बीटीएसटी क्या हुआ था, बीटीएसटी क्या दिया था, यानी कि बीटीएसटी क्या, अब तो वो दो दिन का गैप होगा जब market ओपन होगा। तो मैंने साफ साफ मना किया था कि ये लेवल्स पे आपको खरीदारी करके या फिर बेच करके नहीं जाना चाहिए, कॉल या पुट लेकर के नहीं जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे market इस तरीके से फंसा हुआ है कि आप लोगों को बड़ा लॉस करा सकता है। क्योंकि अगर आप ऑप्शन सेल करके जाते हो तो हेज करके जाना बेटर होगा। अगर आप लोग एक डायरेक्शन में मूव करते हो तो वहां पे आप लोगों को नुकसान होने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि यहां से market का कोई डायरेक्शन डिसाइड नहीं हो पा रहा था कि नीचे जाएगा कि ऊपर जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स पे पड़े हुए हैं market, तो यहां से अगर पुल बैक करता है तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी अगर डाउन साइड में जाता है तो वहां पे अच्छे खासे पैसे बनेंगे, लेकिन अगर पुल बैक करता है तो वो क्रूशियल लेवल होंगे एंड वहां पे आप लोग फंस सकते हैं। तो पुट साइड तो बिल्कुल मत प्लान कीजिएगा, कॉल साइड भी लेकर के मत जाओ अगर आप लोग बाई करके लेकर के जाना चाहते हो, क्योंकि यहाँ पे market एग्जैक्ट सेम ऊपर नीचे कुछ खुल सकता है, तो वहां पे आप लोगों का प्रीमियम डिके होगा। तो साफ साफ हमने कहा था कि कॉल या फिर पुट बाई करके मत जाओ, market gap down ओपन होने दो, गैप अप ओपन होने दो, पैसे के लालच में मत पड़ो, क्योंकि हम लोग live trade में बात करते हैं कि हमारा पैसा बने ना बने, ठीक है, लेकिन हमारा लॉस बड़ा नहीं होना चाहिए, क्योंकि market ऐसे लेवल पे है जो आप लोगों का बड़ा लॉस करा सकता है। अगर आप लोगों के डायरेक्शन में मूव नहीं मिला, गैप अप या फिर gap down नहीं मिला, तो फिर आप लोगों का लॉस बड़ा हो सकता है, ठीक है। तो ये थी हमारी बीटीएसटी और हमारे जो एनालिसिस है Monday के लिए। आप लोग क्या मानना है नीचे कमेंट करना। एंड इसी के साथ एक अनाउंसमेंट भी है कि हमारा कोर्स जो है वो प्री लॉन्चिंग पे है, तो अच्छा खासा डिस्काउंट मिल रहा है। तो आप लोगों को मैंने कुछ क्लासेस अपलोड करी हैं, वो अनलॉक कर रखी हैं। आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड करके डेमो ले सकते हो कि हम लोग किस तरीके से अपने you know education को आगे लेकर के जा रहे हैं, अपनी टीचिंग मेथोलॉजी किस तरीके की है, वो चीज़ें आप समझ सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन को चेक कर लेना, वहाँ पे एप्लीकेशन की लिंक है। आप लोगों को एक दो क्लासेस ऐसे ही बाहर पड़ी मिलेंगी जहां पे आप लोग साइन अप करके उसको एक्सेस कर सकते हो और एक डेमो ले सकते हो, फिर दोबारा से उसमें एंटर करके you know इस डिस्काउंट का फायदा ले सकते हो। बाकी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर जरूर कीजिए, और हम लोग कल मिलेंगे आप लोगों से लाइव नौ बजे और साढ़े तीन बजे तक लाइव रहेंगे। Thank you very much, जय हिंद।